ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। बढ़ते हैं JHARKHAND की ओर और बताते हैं आपको, मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने पहले ही आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के माध्यम से पूरी सरकारी व्यवस्था गांव देहात सुदूर पहाड़ी ग्रामीण इलाकों में मौजूद लोगों तक पहुंचकर उनकी समस्याओं के समाधान को लेकर तत्पर हो, उन्हें सरकारी योजना का लाभ मिल रहा है या नहीं मिल रहा है ये सुनिश्चित करने को लेकर सरकार को गतिशील किया। लेकिन इसके बावजूद अगर कुछ लोगों को समस्या हो रही है सरकार की योजनाओं से लाभान्वित होने के लिए या उनकी व्यक्तिगत पारिवारिक समस्याएं हैं तो उन समस्याओं के निराकरण को लेकर मुख्यमंत्री Hemant सोरेन से मिलने लोग पहुंच रहे हैं उनके आवास पर, और इन लोगों को मुख्यमंत्री निराश भी नहीं कर रहे हैं। Hemant सोरेन अपने आवास पर आने वाले हर व्यक्ति से मुलाकात कर रहे हैं, उनकी समस्या सुन रहे हैं, शिकायतें हैं तो वो सुन रहे हैं, कैसे उन समस्याओं का समाधान हो इसके लिए अधिकारियों को दिशा निर्देश भी दे रहे हैं। लेकिन सरकार की योजनाओं को लेकर JHARKHAND में किस तरह से सियासत हो रही है, सत्ता पक्ष और विपक्ष किस तरह से इसे देख रहा है, एक बार उस पर नजर डालते हैं, क्या कहा जा रहा है वो सुनते हैं।
करिए, साढ़े बारह लाख आवेदन अभी आए हैं। साढ़े बारह लाख में सबसे ज़्यादा अगर आवेदन आए हैं तो छः लाख से ज़्यादा आवेदन अबुआ आवास में जो व्याप्त गड़बड़ियां हैं, शिकायतें हैं या नए आवेदन हैं। देखिए, इससे साफ पता चलता है यह सरकार, Hemant सोरेन जी की सरकार बार बार दम हम, हम बोलती है कि नहीं हम लोग सब का निवारण कर रहे हैं, पाँच सालों में हमने जन कल्याणकारी कार्यक्रम चलाया, हमने सभी समस्या का निवारण किया। तो ये साढ़े बारह लाख किसका आवेदन है? और उसमें भी जिस योजना को लेकर आप पीठ थपथपाते थे, अबुआ आवास योजना को लेकर, उसमें छह लाख से ज्यादा समस्या का आवेदन आया हुआ है। तो इसे साफ पता चलता है कि आप कहते कुछ है और जमीन, जमीनी हकीकत कुछ और कहती है। तो ये तो आत्मचिंतन करनी चाहिए राज्य सरकार को।
हैं, उन आवेदनों का निष्पादन किया जा रहा है। क्योंकि जन कल्याणकारी काम हम लोग कर रहे हैं, तो जितना भी जन कल्याणकारी काम होंगे भारतीय जनता पार्टी को उससे बेचैनी होगी। हम मैया सम्मान योजना का ही बात कर लें कि माताओं एवं बहनों के खाते में सीधा एक हजार रुपया जा रहा है, लेकिन ये बात भारतीय जनता पार्टी को पच नहीं रही है, तो कभी न्यायालय का शरण ले रही है, तो कभी इस मामले पर प्रश्न खड़ा कर रही है कि कैसे भारतीय जनता पार्टी यह चाहती है कि कैसे मैया सम्मान योजना को किस साजिश के तहत रोकने का।
चलिए तो सीधे रांची का रुख करते हैं, सहयोगी संदीप हमारे साथ जुड़ रहे हैं। संदीप, सरकार तमाम योजनाएं चला रही है, योजनाओं का लाभ लोगों तक मिलने में अगर कोई समस्या हो रही है तो मुख्यमंत्री खुद व्यक्तिगत रूप से रुचि ले रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं और उन समस्याओं के समाधान को लेकर अधिकारियों को निर्देश भी दे रहे हैं। लेकिन सत्ता पक्ष और विपक्ष में इन योजनाओं को लेकर सियासी जंग भी छिड़ गई है।
हाँ, सही कहा, क्योंकि यदि राज्य सरकार की बात करें या फिर खासकर मुख्यमंत्री की स्वयं की बात करें तो वे उन समस्याओं के निराकरण के लिए वो हर एक कदम उठा रहे हैं, चाहे आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के तहत लोगों की समस्याओं का समाधान कैसे हो, इसको लेके भी एक बार फिर से तीसरा चरण की शुरुआत की गई है, जहां अब फिर से यदि किन्हीं लोगों के पास समस्या है तो उस समस्या का समाधान उसके माध्यम से हो सके। हालांकि मुख्यमंत्री आवास में भी पिछली कई दफा ऐसे चीज़ें देखने को मिली हैं कि जो आम पब्लिक है वो मुख्यमंत्री आवास पहुंचते हैं और आसानी से मुख्यमंत्री से भी मुलाकात करते हैं, अपनी जो पीड़ा है, समस्या है, मुख्यमंत्री के समक्ष खुद रखते हैं और मुख्यमंत्री भी उनको उतने ही संवेदनशील तरीके से लेते हैं उनकी समस्याओं को और उनके निराकरण के लिए तुरंत ही अधिकारियों को उसके लिए चयनित करते हैं कि इसका समाधान कैसे होगा। हालांकि इसको लेके आज भी जो राज्य के कोने-कोने से जो जनता थी वो मुख्यमंत्री के आवास पहुंचे थे और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात की। हालांकि इस मुलाकात के दरमियान कई ऐसे बुजुर्ग लोग भी वहां शामिल हुए जो अपनी समस्या के समाधान के लिए पहुंचे थे। अब बारीकी तरीके से मुख्यमंत्री सबकी बात सुने हैं और जो अधिकारी हैं उनको इससे संबंधित दिशा निर्देश दिया गया कि कैसे इनके समाधान समस्या का हो सके। तो कह सकते हैं राज्य सरकार लगातार चाहे अपनी सरकार की जो मैन पावर है उसके माध्यम से या फिर स्वयं ही मुख्यमंत्री को क्यों ना लोगों की समस्या सुननी पड़े, इसके माध्यम से भी जो आम लोग हैं उनकी समस्या मुख्यमंत्री सुन रहे हैं और उनके समाधान का हर संभव प्रयास किया जा रहा है। इसी के तहत आज भी सैकड़ों की संख्या में जो लोग थे वे मुख्यमंत्री आवास पहुंचे थे और मुख्यमंत्री से अपनी जो समस्या थी फिर या फिर जो जिज्ञासा लोगों के मन में है वो उन बातों को मुख्यमंत्री के समक्ष रखा गया है। हालांकि मुख्यमंत्री ने भी कई बार अपनी मंच से कहा है कि जो 2019 में उनकी सरकार बनी है तब से जो कवायद है, लोगों की जो समस्या है उसका कैसे निराकरण हो या फिर जो राज्य सरकार द्वारा जो योजनाएं चलाई जा रही है उन योजनाओं का जो लाभ है वो अंतिम व्यक्ति तक कैसे पहुंचे, इसको लेकर सरकार कहीं ना कहीं संजीदा है। और यही वजह है कि इसको लेकर कई तरह के कार्यक्रम भी राज्य में चलाए जा रहे हैं। हालांकि जो कार्यक्रम चल रहे हैं, आ, सरकार कोई भी काम करे, विपक्ष और सरकार के बीच में जुबानी जंग जरूर देखने को मिलती है। और यही वजह है कि इन सब कामों के बाद भी विपक्ष कहीं ना कहीं सरकार पर कई तरह की जो टीका टिप्पणी है वह करती है। हालांकि मुख्यमंत्री का यह सिर्फ दावा है कि जो भी लोग राज्यवासी हैं, जो राज्य की जनता है, उनको उनका हक मिलना चाहिए और यदि उनके पास उनकी कोई भी समस्या है तो या तो वे अपने माध्यम से उन समस्याओं को दूर कर रहे हैं या फिर जो सरकारी कार्यक्रम आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम है उसके तहत, क्योंकि यदि अब तक की यदि बात करें दो चरणों में लाखों आवेदन सरकार के पास आए थे और उसका निराकरण हुआ था। हालांकि पहले मुख्यमंत्री ने कई बार कहा है कि जो पहले की सरकार थी वहाँ जो सरकार थी वो सिर्फ एसी रूम से चलती थी, पर हमारी जो सरकार है वह गांव-गांव तक जाके, यानी गांव की सरकार है और जो अधिकारी हैं गांव तक जाकर लोगों की समस्या सुन रहे हैं और उसका निराकरण भी कर रहे हैं।
जी।
तो कह सकते हैं सरकार से लोगों की उम्मीद है और यही वजह है कि लोग या तो इस कार्यक्रम में पहुंचते हैं या फिर डायरेक्ट मुख्यमंत्री आवास पहुंचते हैं, वहां अपनी समस्या को मुख्यमंत्री के समक्ष रखते हैं और लोगों को भरोसा भी है।
हम्म, हम्म। जी।
यही वजह है कि लगभग प्रत्येक दिन या कह सके जब मुख्यमंत्री के पास समय होता है तो उन दरमियान जो आम लोग हैं, जनता है, वो मुख्यमंत्री से मुलाकात करते हैं और अपनी समस्या का निराकरण के लिए पूरी उम्मीद लेके मुख्यमंत्री आवास पहुंचते हैं। जी।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद संदीप इस तमाम बातचीत और जानकारी के लिए। तो साफ तौर पर लोगों का भरोसा जीत रहे हैं मुख्यमंत्री Hemant सोरेन, जिस अंदाज में वो काम कर रहे हैं। एक तो लोगों के लिए योजनाएं तैयार करके उन तक पहुंचाने की कवायद हो रही है और दूसरी ओर वो खुद इस बात को लेकर सक्रिय रूप से लगे हुए हैं कि योजनाओं का लाभ लोगों तक मिल रहा है या कहीं बीच में कोई गड़बड़ी तो नहीं हो रही है, किस तरह से उनमें और सुधार की जो गुंजाइश है उसे देखा जाए। अधिकारियों के स्तर पर अगर कहीं कोई कमी है तो वो जांच रहे हैं, उसकी पड़ताल कर रहे हैं, लोगों से मिलकर उसकी जानकारी ले रहे हैं और फिर ये सुनिश्चित कर रहे हैं कि हर तरह की समस्या का समाधान हो और लोगों का भरोसा जीत रहे हैं Hemant Soren. News room live में फिलहाल के लिए इतना ही। kashish news पर खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, देखते रहिए kashish news.